हेलो स्टूडेंट्स, बेटा हम एप्लीकेशंस वाले सम स्टार्ट किए हुए हैं, उसी में कुछ सम आज और करेंगे। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अच्छे से करना। जो आपका Quadratic Equation का चैप्टर चला हुआ है तो उसमें एप्लीकेशन वाला नेक्स्ट सम देखना। A cottage industry produce a certain number of pottery articles in a day. It was observed on a particular day that the cost of each production of each article in rupees was 3 more than twice the number of articles produced on that day. If the total cost of production on that day was rupees 90, find the number of articles produced and the cost of each article. तो बेटे इसने कहा क्या है कि कोई कॉटेज इंडस्ट्री है, उसे पोट्री आर्टिकल्स बनाए जाते हैं और वो कैसे बनते हैं, यहां से नोट कीजिए। The cost of each article, यहां से समझ लीजिए ना, the cost of each article was 3 more than twice the number of articles produced on that day. यानी किसी दिन जितने आर्टिकल बनाए जाते हैं ना, उसके ट्वाइस से तीन ज्यादा, ट्वाइस से तीन ज्यादा एक आर्टिकल की कॉस्ट बनती है। जैसे मान लीजिए 10 आर्टिकल बनते हैं तो कॉस्ट कितने की बनी, 10 इंटू टू प्लस थ्री, यानी 23 का एक आर्टिकल बनता है। तो इसने पूछा क्या है, find the number of articles produced and the cost of each article. तो बेटा हमने let the number of article suppose कर लिया, क्योंकि जिससे कंपैरिजन करते हैं आपको पता है उसी को हम सपोज करते हैं। अब कॉस्ट ऑफ ईच आर्टिकल क्या बनेगी, इस प्रोडक्शन का डबल करो, ट्वाइस करो, टू एक्स, और उससे भी 3 ज्यादा है तो प्लस के 3, इतने रुपीज जो है बेटा उसकी कॉस्ट पड़ेगी, टू एक्स प्लस थ्री, किसकी, एक आर्टिकल की। अब कंडीशन क्या दी है इसने, देखो ध्यान से। If the total cost of production on that day was rupees 90। बेटा एक बात सोचने की है, सपोज कीजिए किसी दिन 20 आर्टिकल बनाए गए हैं और एक आर्टिकल की कॉस्ट है 23, 20 चीजें बनाई गई हैं, ये लगा लीजिए 20 पेन बनाए गए हैं और एक पेन आता है 23 का, तो टोटल कॉस्ट कितने की बनी, मल्टीप्लाई कर देंगे यानी 460 की। तो टोटल क्या कॉस्ट कैसे निकलती है, नंबर ऑफ आर्टिकल्स को एक आर्टिकल की कॉस्ट से मल्टीप्लाई करते हैं। तो नंबर ऑफ आर्टिकल तो हमारे बेटा एक्स हैं और कॉस्ट ये है, तो इसका मतलब अगर एक्स और टू एक्स प्लस थ्री के बेटा मल्टीप्लाई कर दे तो वो उस दिन की टोटल कॉस्ट आ जाती है 90। इसके बाद तो इजी सम है, कर सकते हो two x square plus three x minus ninety is equal to zero. या आपकी बन गई बेटा क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसके फैक्टर बना लोगे, ऐसे फैक्टर बनाएँगे, मल्टीप्लाई तो 180 आए और सब ट्रैक करें 3 आए, तो बेटा 15 और 12 का बनेगा ये, आपको आता है फैक्टर बनाना। So two x square plus fifteen x minus twelve x minus के ninety is equal to zero. X common बेटा, तो two x plus fifteen minus के सिक्स कॉमन, सिक्स कॉमन आएगा ना, तो two x plus fifteen is equal to zero. तो two x plus fifteen common लेंगे हम, क्या रह गया बेटा एक्स माइनस सिक्स, तो यहाँ से two x plus fifteen is equal to zero और x minus six is equal to zero. X की वैल्यू सिक्स आई बेटा, और यहाँ से एक्स की वैल्यू आई माइनस के fifteen by two. Is that clear? इसको देख लीजिए आराम से एक बार। देखो एक्स क्या सपोज कर रखा आपने, नंबर ऑफ आर्टिकल्स। बेटा किसी चीज का हम प्रोडक्शन करते हैं वो नेगेटिव प्रोडक्शन नहीं जा सकता। हम ज्यादा ज्यादा का क्या कर सकते हैं, एक आर्टिकल भी ना बनाए। भाई आपको मैथ के सम करने के लिए दे दिए, बस टेन सम करने, आप क्या करोगे, सारे सम कर लोगे, एक कर लोगे, दो कर लोगे, ये भी हो सकता है एक भी सम ना करें, बट नेगेटिव में तो नहीं जा सकते ना। तो ये जो नंबर ऑफ आर्टिकल्स है बेटा ये नेगेटिव नहीं हो सकते, इसको नेग्लेक्ट कर देंगे। X is not equal to minus fifteen by two. Reason देना, because number of articles, number of articles can not be negative. तो इसका मतलब एक्स का आंसर क्या है बेटा आपका सिक्स। एक्स सिक्स है तो नंबर ऑफ आर्टिकल्स कितने हुए, आपने एक्स नहीं सपोज कर रखा है और एक्स आया बेटा आपका six, so number of articles हो गए बेटा आपके सिक्स। और cost of each article, cost of each article, इसमें वैल्यू पुट कर दीजिए, two into six plus three, तो फिफ्टीन आ गया नहीं, ट्वेल्व प्लस थ्री तो रुपीज फिफ्टीन। तो बहुत इजी सम था, कंडीशन को अच्छे से पढ़ना, आराम से कर लोगे।
बेटा इस सेकंड सम को देखना, sum of areas of two squares is 468 square metre. If the difference of their perimeters is 24 metre, find the sides of two squares. इस प्रकार के सम में बेटा ना तो कंपैरिजन है, हालाँकि आप निकाल सकते हो एक्स सपोज करके लेंथ या एक स्क्वायर की साइड को सपोज करके दूसरे साइड की, दूसरे स्क्वायर की भी साइड निकाल सकते हो। किसी एक स्क्वायर की साइड को सपोज करके हम सेकंड की निकाल सकते हैं, लेकिन वो लेंथ ही पड़ेगा और कहीं ना कहीं आप गड़बड़ भी कर दोगे, इसलिए हम अलग-अलग सपोज पहले ही कर लेते हैं। Let the side of larger square is equal to x metre. बेटा जब कभी भी डिफरेंस का जिक्र आए ना, चाहे नंबर की बात है कहीं भी आए या जैसे स्क्वायर की बात है, तो हमेशा लार्जर और स्मॉलर का यूज कीजिए। Let the side of larger square हमने एक्स मीटर सपोज कर ली, let the side of smaller square हमने वाई मीटर, यानी लार्जर स्क्वायर की साइड एक्स मीटर और स्मॉलर की हमने वाई मीटर सपोज कर ली। फर्स्ट कंडीशन क्या है, sum of areas of two squares, दो स्क्वायर्स के एरियाज का सम। अब एरिया ऑफ स्क्वायर होता है साइड का स्क्वायर, आपको पता हुआ, साइड इंटू साइड। तो हमने जो पहला स्क्वायर है लार्जर, उसकी साइड एक्स माननी है, तो इसका एरिया एक्स स्क्वायर बनेगा ना, साइड का स्क्वायर, और इसका स्क्वायर बनेगा वाई स्क्वायर। अब यहां पर कंडीशन उसके ऊपर डिपेंड करता है कैसे देता है। उसने सम कहा है तो ऐड कर दीजिए, डिफरेंस कहा है तो सबट्रैक्ट कर देंगे। इसमें सम कहा है तो आपकी फर्स्ट कंडीशन बनेगी बेटा x plus y square is equal to 468 according to second condition. If the difference of their perimeters, perimeter होता है फोर इंटू साइड, पता हो इस बात को आपको, और साइड है हमारी एक्स और वाई, तो पेरीमीटर आए फोर एक्स और फोर वाई। अब यहां भी कंडीशन दे सकता है, इसने डिफरेंस कहा है तो four x minus four y ले लेंगे, और सम कहता तो ऐड कर देते। इसमें डिफरेंस का है तो four x minus four y कितना ले लेंगे बेटा हमें ट्वेंटी फोर, यहां से फोर कॉमन आ रहा है ना, तो x minus y is equal to six. इस प्रकार ये सम में बेटा जब एक क्वाड्रेटिक है एक लीनियर है, तो पहले ना आप इस लीनियर में से या तो एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए या वाई की वैल्यू निकाल लीजिए और फर्स्ट में पुट कर दीजिए। So x is equal to six plus y, आप चाहते तो वाई की भी निकाल सकते थे। और ये जो वैल्यू एक्स की आप इस फर्स्ट में पुट कर दीजिए। तो पुट करें तो क्या बनेगा, सिक्स प्लस वाई का स्क्वायर, बेटा एक्स की जगह हमने सिक्स प्लस वाई रख दिया, plus y square is equal to four sixty eight. ये फॉर्मूला बन गया ना ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो thirty six A square plus B square plus two A B plus y square, और इसको भी आप लेफ्ट हैंड साइड में ले आओ बेटा। तो टू वाई स्क्वायर, देखिए प्लस के ट्वेल्व वाई, और यहां से देखना फोर सिक्सटी एट में से थर्टी सिक्स को सब्ट्रैक्ट करें तो क्या बनेगा, माइनस के four thirty two, two common ले लीजिए, तो y square plus six y minus के टू हंड्रेड सिक्सटीन। अब तो आता हुआ बेटा कि आपको फैक्टर बनाना है, फैक्टर बनाना बिल्कुल आसान होता है। देखिए क्या बनेंगे इसके, एटीन और ट्वेल्व का, क्यों एटीन और ट्वेल्व के मल्टीप्लाई करें टू हंड्रेड सिक्सटीन आएगा और सबट्रैक्ट करें सिक्स आएगा। So y square plus eighteen y minus twelve y minus के two hundred sixteen equal zero. Y common बेटा, सो वाई प्लस एटीन क्या कॉमन ट्वेल्व आना, तो y plus eighteen is equal to zero. यहाँ से y plus eighteen into y minus twelve is equal zero, तो वाई प्लस एटीन जीरो लेंगे, एक तो बेटा आपका आंसर आ माइनस एटीन और एक आ ट्वेल्व। अब सोचिए ध्यान से, y भी तो साइड है, x भी साइड है, और साइड आपको पता है कभी भी नेगेटिव नहीं होती, इसलिए इसको नेगलेक्ट कर देंगे हम। Side can not be negative, is that clear. तो y क्या है हमारा ट्वेल्व, अभी तो x की वैल्यू और निकाल लेंगे ना, तो इस y की वैल्यू अब आप फर्स्ट में रख सकते हो या सेकंड में रख सकते हो, आसान ये रहेगा क्योंकि इसमें सिंपल है। तो सेकंड में रख देना, फ्रॉम सेकंड। तो x की वैल्यू क्या बनी बेटा, सिक्स प्लस वाई यानी एटीन। तो x आपका एटीन है, y twelve है। X क्या सपोज कर रखा है, the side of, the side of larger square. So the side of larger square तो आई बेटी आप, बेटा आपका एटीन मीटर, और the side of smaller square आई आपकी ट्वेल्व मीटर। ये राइट कर देंगे। बहुत इजी सम है। तो दो स्क्वायर थे, एक की साइड हमने एक्स सपोज कर ली, एक की वाई सपोज कर ली। एक बार सम ऑफ स्क्वायर्स था, एक डिफरेंस ऑफ पेरीमीटर था। यहां से एक्स की वैल्यू निकाल के यहां पुट कर दी, सिंप्लीफाई करके इस प्रकार आप इसको सोल्व कर सकते हो। इसका चाहे तो बेटा आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इजी है। अब फर्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा इसका, जब भी डिफरेंस आए ना, जैसे इसमें स्केयर का था, पेरीमीटर डिफरेंस था, तो आप लार्जर और स्मॉलर, स्मॉलर जरूर सपोज करो बेटा। अब ये फर्स्ट क्वेश्चन देखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहां भी डिफरेंस है। देखो, the difference of squares of two numbers is 180, the square of the smaller number is 8 times the larger number. तो लार्जर नंबर को सपोज कर लो, लेट द लार्जर नंबर, क्या सपोज कर लिया बेटा हमने, एक्स सपोज कर लिया, और स्मॉलर को ही सपोज कर लीजिए, लेट द स्मॉलर नंबर, ये सपोज कर लिया बेटा हमने y। Is that clear? First condition देखो ध्यान से, difference of squares of these two numbers, इनके स्क्वायर का डिफरेंस यानी x square minus y square is equal to 180। ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन बन गई। सेकंड कंडीशन देखो बेटा ध्यान से, the square of the smaller number, smaller number आपका y है बेटा, इसका square mean y square is 8 times the larger number, 8 times the larger number. Larger number x है नहीं आपका, उसका 8 टाइम्स है, यानी उसको 8 से मल्टीप्लाई कर दे। तो अब ये सेकंड कंडीशन क्या बन गई, y square is equal to eight x. अब इसके दो मेथड करने के, या तो वाई स्क्वायर इसमें पुट कर दीजिए या इनको ऐड कर दीजिए। On adding first and two, देखिए x square minus y square से plus y square cancel is equal to 180 plus eight x. कई बार बच्चे ना जल्दबाजी में बेटा इसको 188 राइट कर देते हैं, इसमें एक्स नहीं है, ध्यान से देखना। आप लाइक टर्म को ऐड कर सकते हो ना, तो इनको ऐड नहीं कर सकते। X square minus eight x minus one eighty equal to zero. Factor बनाओ, 18 का और 10 का बनेगा ना, तो minus eighteen x plus ten x minus one eighty equal zero. X common, x minus eighteen plus ten into x minus eighteen is equal to zero. So x minus eighteen into x plus ten is equal to zero, ये आएगा ना, देख लेना ध्यान से। तो x minus eighteen is equal to zero और यहां से x plus ten is equal to zero, तो x का आंसर 18 और x का आंसर क्या आएगा, माइनस के 10। Is that clear? तो पहले इनको हमने ऐड कर लिया, इधर ला के इसके, अ, फैक्टर बनाएंगे तो माइनस एटीन और प्लस के 10 बनेंगे हमारे। सिंप्लीफाई करें, x के दो आंसर आए 18 और माइनस के 10, माइनस टेन छोड़ दें, इसमें बेटा हम छोड़ नहीं सकते। क्यों नहीं छोड़ सकते? इसमें नंबर कहा है, पॉजिटिव नंबर कहता या पॉजिटिव इंटीजर कहता है, नेचुरल नंबर कहता तो हम छोड़ सकते थे। नंबर तो नेगेटिव तो हो सकता ना, तो दोनों लेकर हम वैल्यू निकाल लेंगे। अब ये x की वैल्यू सेकंड में पुट कीजिए या फर्स्ट में, मैं सेकंड में पुट कर रहा हूं बेटा। From second when x is equal to 18, so y square is equal to 18 रखेंगे ना यहां पर, तो 8 इंटू 18, तो y square आया बेटा 144। हमने वैल्यू पुट कर दी इसमें, तो y की वैल्यू क्या आई, प्लस माइनस ट्वेल्व। जब भी बेटा स्क्वायर का इधर स्क्वायर रूट लेकर जाओ ना, प्लस माइनस लेना, इस बात का आपको पता है, प्लस के 3 का स्क्वायर भी 9 होता है, माइनस के 3 का स्क्वायर भी 9 होता है, तो दोनों साइन हमें लेने चाहिए। और एक बार आप पुट कीजिए x की वैल्यू माइनस टेन, इसे में कीजिए, so y square is equal to eight into minus ten, y square is equal to minus eighty. बेटा सोचो, कभी स्क्वायर नेगेटिव हो सकता है? आपके टेंथ क्लास के अकॉर्डिंग बोल रहा हूं मैं। स्क्वायर किसी का भी हमेशा पॉजिटिव होता है, जैसे माइनस के फोर का स्क्वायर है सिक्सटीन हो जाएगा, तो स्क्वायर कभी भी नेगेटिव नहीं आता, इसका लिए रियल नंबर नहीं है। लिख देना which is not a real number. तो बेटा आपके x 18 रखने से y का आंसर 12 आया और माइनस के 12 आया। इसने पूछा था फाइंड द टू नंबर्स, तो टू नंबर्स क्या है बेटा आपके, देखो ध्यान से, 18 के साथ 12 और 18 के साथ माइनस के 12। 18 रखने से एक बार 12 ले लेना, एक बार माइनस ट्वेल्व, तो ये दो, या तो ये या ये। तो एक बार तो आपने डिफरेंस लेना है नंबर्स का, और स्मॉलर नंबर जो आपका y है उसका स्क्वायर लार्जर नंबर से 8 टाइम्स था, तो इस प्रकार इसको आप सिंप्लीफाई कर लेना बेटा। अभी नेक्स्ट हम देखते हैं बेटा, इस क्वेश्चन को देखिए। Two water taps together can fill a tank is a nine is to three by eight hours. The tap of larger diameter takes 10 hours less than the smaller one to fill the tank separately. Find the time in which each tap can separately fill the tank. बेटा यहां पर आपकी जो टैप है ना, नल समझ सकते हैं, वो नल क्या है, दो टाइप के हैं। देखिए मैं आपको समझाता हूं, ये दो टाइप के हैं। एक तो इसमें से पानी निकलता है, इसमें से पानी निकलता है, किसमें ज्यादा पानी निकलेगा, इसमें से ना।
<laughs> इसमें से निकला है बेटा, इसका डायमीटर बड़ा है, जितना डायमीटर ज्यादा होगा उसमें से पानी ज्यादा आएगा। तो इसका मतलब ये जो है इस कम डायमीटर वाले से जल्दी किसी भी टैंक को फिल करेगा, ये टाइम ज्यादा लेगा। इसने यही कहा है, the two water taps together can fill a tank is nine is to three by eight, nine is to three by eight hours. The tap of larger diameter takes 10 hours less than, ये जो बड़े वाला है ना, ये टैप लगा लीजिए, ये 10 घंटे कम समय लेता है, किससे? इससे, इस स्मॉलर डायमीटर वाले से। Find the time in which each tap can separately fill the tank. तो मैंने सपोज कर लिया, let the time in which the tap of larger diameter can fill the tank x hours. ये बड़े डायमीटर वाला एक्स आवर्स लगाता है, मान लीजिए 15 घंटे लगाता है, तो जो छोटे डायमीटर वाला तो ज्यादा लगाएगा, कितना ज्यादा लगाएगा? 10 आवर्स, यानी 25 लगाएगा, 25 लगाएगा तो 25 hours. Let the time in which the tap of smaller diameter can fill the tank x plus 10, क्योंकि इसका जब टाइम हमने एक्स आवर्स लिया है और ये 10 आवर्स जो है लेस ले रहा है इससे, तो ये तो ज्यादा लेगा ना, तो एक्स प्लस 10 आवर्स। एक छोटा सा क्वेश्चन है बेटा, राम किसी काम को 5 आवर्स में कंप्लीट कर देता है और श्याम उसी काम को 3 आवर्स में कंप्लीट कर देता है। यदि दोनों को हम एक साथ कह देंगे मिलकर काम करो, कितना टाइम लेंगे? 5 और 3 8 आवर्स लेंगे ना। सोचिए, नहीं बेटा, जब राम अकेला 5 घंटे में काम कर सकता है और श्याम को उसने अपने साथ लगा लिया तो 5 घंटे से तो कम टाइम लेगा, उसने सपोर्ट करने लिए तो मिल गया ना। तो इसका मतलब क्या है बेटा, आप टाइम में टाइम ऐड नहीं कर सकते कभी भी, उनके वर्क को ऐड करोगे। और वर्क क्या होता है याद रखना, टाइम का रेसिप्रोकल। यदि कोई आदमी एक काम को 5 डेज में कंप्लीट करता है ना, तो उसका वर्क हुआ 1 डे में 1/5। तो हम वर्क को वर्क में वर्क ऐड कर सकते हैं। इसी स्टेटमेंट को मैं दोबारा बताता हूं। राम एक दिन में 5 पेन बनाता है और श्याम एक दिन बनाता 3 पेन, तो टोटल पेन कितने बनेंगे? 8 पेन बनेंगे ना। तो इसलिए हम वर्क को ऐड कर सकते हैं, और वर्क होता है हमेशा बेटा टाइम का रेसिप्रोकल। तो इसका टाइम था एक्स आवर, इसका था एक्स प्लस टेन आवर्स, और दोनों ने मिलके लिया इतना टाइम। इसको भी सिंप्लीफाई कर लीजिए, 75 बाई एट आया ना, ये टाइम है और टाइम में हम टाइम ऐड नहीं कर सकते, तो इसका वर्क बना बेटा वन बाई एक्स और इसका बना बेटा one by x plus ten. ये वर्क को वर्क में ऐड किया है और ये आपके पास है टाइम, इसका भी रेसिप्रोकल करना पड़ेगा। कितना बनेगा आपका? Eight by seventy five. अब तो सिंप्लीफाई कर लोगे इसको, कर लोगे सिंप्लीफाई। एलसीएम लीजिए, X into x plus ten, ये नोट कर लेना बेटा बस, टाइम में टाइम ऐड नहीं कर सकते, उन्होंने जो वर्क किया है उसको हम ऐड करेंगे और वर्क होता है टाइम का reciprocal. So x plus ten plus x is equal to eight by seventy five. So two x plus ten upon x square plus ten x is equal to eight by seventy five. करो cross multiply, eight x square plus eighty x is equal to one fifty x और प्लस के सेवन फिफ्टी, इधर ले आओ, eight x square plus eighty x minus one fifty x और माइनस के seven fifty is equal to zero. So eight x square minus के सेवेंटी एक्स और या माइनस के seven fifty zero is equal to zero. Two common है ना, तो फोर एक्स स्क्वेयर माइनस के थर्टी फाइव एक्स माइनस के three seventy five equal to zero. तो बेटा इस चीज को ध्यान रखना कि आपने जो सम किया है ना वो क्या है, वर्क हमेशा उसके टाइम का रेसिप्रोकल लेंगे और वहां से हम करेंगे। इसके फैक्टर बना लेना बेटा, सिक्सटी का और किसका बनेगा ट्वेंटी फाइव का, सिक्सटी का कि देखो हमें प्रोडक्ट तो चाहिए थ्री सेवेंटी फाइव, कितनी चाहिए प्रोडक्ट आपको थ्री सेवेंटी फाइव। देखो पूरा मेथड सीखिए, प्रोडक्ट चाहिए आपको ए और सी की मल्टीप्लाई, यानी इतनी इतनी चाहिए हमें, और उनका डिफरेंस इतना चाहिए, तो इसके फैक्टर बनेंगे सिक्सटी और ट्वेंटी फाइव, बना लेना बेटा। डिफरेंस तो आएगा थर्टी फाइव और मल्टीप्लाई इतनी आएगी, कर लेना इनको। फोर एक्स स्क्वेयर, इसको ध्यान से देखो बेटा, फोर एक्स स्क्वेयर क्लियर है ना आप सभी को, ये माइनस के सिक्सटी एक्स प्लस के ट्वेंटी फाइव एक्स माइनस के three seventy five is equal to zero. जो प्रोडक्ट होते हैं वो ए और सी की मल्टीप्लाई इक्वल होते हैं बेटा, और उनका डिफरेंस या सम होना चाहिए इतना, तो हमारा सिक्सटी और ट्वेंटी फाइव बनेगा हमारा। तो यहां से four x common, x minus fifteen, यहां से ट्वेंटी फाइव कॉमन, तो एक्स माइनस के fifteen is equal to zero. So x minus fifteen into four x plus के twenty five is equal to zero. यहां से बेटा एक्स माइनस फिफ्टीन जीरो आएगा और four x plus twenty five zero लेंगे तो एक्स का आंसर फिफ्टीन बनेगा और एक्स का आंसर बनेगा माइनस के ट्वेंटी फाइव बाई फोर। तो बेटा ध्यान से देखना, एक तो इस समय हम गड़बड़ क्या करते हैं, इन दोनों को ऐड कर देते हैं, टाइम है आप पहले इसका वर्क लेंगे, फिर कई बार क्या करते हैं इसका रेसिप्रोकल नहीं लेते हम, इसको एज it is छोड़ देते हैं। बेटा ये भी टाइम है तो इसका भी आपने वर्क बनाना पड़ेगा, और वर्क जो होता है टाइम का रेसिप्रोकल होता है। इसको सिंप्लीफाई करना, अब यहां से इस माइनस को तो छोड़ देना, लिख देंगे Minus twenty five by four आया ना एक्स, और एक्स क्या है, टाइम है, time can not be negative, इसको छोड़ देना, लिख के दिखाना आपने, नेग्लेक्ट करना, x is not equal to minus twenty five by four because time can not be negative, और एक्स की वैल्यू क्या आएगी 15। फिर ये दो लाइन लिखना, so the time in which the tap of larger diameter can fill the tank 15 hours and the time in which the tap of smaller diameter can fill the tank is equal to 15 plus 10 25 hours. तो बेटा ये आपके सम थे, इनकी प्रैक्टिस करना। थैंक यू बेटा।